हेलो गाइस, कैसे हो आप सब? आप सभी को दीपावली पर्व की हार्दिक शुभकामनाएँ। आज हम आपको दिखाएँगे कि आप रंगोली कलर घर पर कैसे बना सकते हैं। दोस्तों, आज बिटिया ने बहुत सारे कलर बनाए हैं, घर पर बनाए हैं, तो मैंने सोचा ये वीडियो आप सभी के लिए भी यूज़फुल हो सकती है। आप सभी लोग सीख सकते हैं कि घर पर कलर कैसे बनाते हैं। तो दोस्तों, इसके लिए यहाँ पर लिया है चावल का आटा। बेटी ने आधा लिया है, यहीं करीब चार से पाँच चम्मच चावल का आटा ले लिया है और दो कटोरी में ये अलग अलग कलर बना रही हैं। बिटिया ने बहुत सारे कलर बनाए हैं, लेकिन यहाँ पर हम आपको एक दो कलर दिखाएँगे और आप सभी लोग अपने मन मुताबिक कलर बना सकते हैं। जो कलर आप बनाना चाहते हैं वो बना सकते हैं। तो दोस्तों, यहाँ पर ये चावल का आटा है और यहाँ पर हमने ले लिया है गुलाल। ये होली का बचा हुआ गुलाल हमारे पास रखा हुआ था। हर कलर का गुलाल है मेरे पास। अगर आपके पास गुलाल ना हो तो आप एक एक रुपया वाली जो पुड़िया आती है कलर की, हर रंग की पुड़िया आती हैं, एक एक रुपए की पुड़िया मिलती हैं, आप वो वाली पुड़िया ले आइए और उससे भी आप इस कलर को बना सकते हैं। तो यहाँ पर बिटिया ने गुलाबी गुलाल ले लिया है और हरा गुलाल ले लिया है और इन्हीं दोनों को ये मिला करके चावल के आटे में कलर बनाएँगी, इसको मिक्स कर देंगी। ऐसे ही आप जो एक रुपए की पुड़िया आती है उसको भी ले आइए और डाल दीजिए इसमें। चावल के आटे में जब आप कलर को डाल देंगे और उसमें आपको हल्का सा पानी की छींटे भी डालनी रहेंगी और इसको आप ऐसे ही मिक्स कर दें हाथ से, तो ये चावल का आटा हमारा पूरी तरह से पिंक हो जाता है। आप लोग देख सकते हैं कि ये जो पिंक गुलाल हमने डाला था चावल के आटे में, तो ये गुलाल पूरी तरह आटे में बदल गया है। ये रंगोली कलर बनकर रेडी हो चुका है और आप लोग देख सकते हैं कि घर पर आप बहुत ढेर सारा जो कलर होता है वो बना सकते हैं, क्योंकि मार्केट में कलर तो बहुत सारे मिलते हैं, लेकिन नमक वाले कलर मुझे बहुत देखने को मिलते हैं जो कि अच्छे नहीं लगते। और ये आप आप घर पर बनाइए, चावल का आटा ले आइए और इस तरह से कलर आप बनाएँगे तो आपको सस्ता भी पड़ता है और जितना चाहें उतना कलर भी बना सकते हैं दोस्तों। तो इसी तरह से आप नीला, पीला, हरा, गुलाबी जैसा भी चाहें वैसा कलर बना सकते हैं। गुलाल नहीं है तो आप एक रुपये वाली पुड़िया ले आइए, दुकान पे आपको मिल जाएगी। और चावल का आटा आप ले लीजिए, चालीस पचास रुपये किलो चावल का आटा मिल रहा है। एक किलो कलर अगर आप बना लेंगे तो आपका पूरा घर सज जाएगा दोस्तों। तो ये वीडियो कैसी लगी आपको? आशा है कि आप लोग घर पर कलर बनाना सीख गए होंगे। रंगोली इस टाइम बहुत बनाई जा रही है, हर घर में रंगोली बन रही है। तो आप सभी लोग मार्केट की बजाय अपने घर पर ही कलर बनाइए और अपनी रंगोली को कलर करिए। तो इस तरह से ये दोनों कलर बनकर तैयार हुए हैं और बेटी ने कई कलर और भी बनाए हैं। पीला कलर बनाया है, बैंगनी कलर बनाया है और बहुत सारे कलर बनाए हैं। तो यहाँ पर हम आपको दो तीन कलर दिखा दे रहे हैं। Pink colour, green colour colour, yellow colour है। ये तीनों कलर बेटी ने घर पर ही बनाए हैं दोस्तों। वीडियो कैसी लगी कमेंट करना।